सभी लोग अच्छी से अच्छी नौकरी पाने के लिए जी जान मेहनत करते हैं ताकि वो अच्छे खासे पैसे कमा सके और अपने परिवार का पेट भर सके। पर क्या आपने कभी ये सोचा है कि इस दुनिया की सबसे खतरनाक नौकरियां आखिर कौन सी हैं? तो आइए दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हैं दुनिया की दस सबसे खतरनाक नौकरियों के बारे में। ये नौकरियां इतनी ज़्यादा खतरनाक होती है कि आपकी जान भी जा सकती है। इन सभी नौकरी को हर कोई इंसान नहीं कर सकता है, क्योंकि इसके लिए आपके अंदर हिम्मत और जान जाने का डर तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। Number one, sewer cleaner. Sewer यानी कि गटर को साफ करने की नौकरी आखिर कितनी ज़्यादा खतरनाक होती है वो आप सभी को तो पता ही है। गटर में पूरे शहर का गंद, कूड़ा कबाड़ और ना जाने कितनी सारी चीज़ें होती हैं जिसे साफ करने के लिए इन लोगों को गटर के अंदर जाना पड़ता है। वैसे आजकल तो मशीन्स आ गई हैं, पर आज भी कई जगहों पर गटर को साफ करने के लिए इंसान को अंदर जाना पड़ता है। आप सभी को तो सीवर क्लीनर का नाम सुनकर ही घिन आ रही होगी, पर ज़रा इन कर्मचारियों के बारे में सोचो जो गटर साफ करने के लिए इसके अंदर घुसते हैं। दुख की बात तो ये भी होती है कि इन कर्मचारियों की इज्जत नहीं करी जाती है, और वो इसलिए क्योंकि ये गटर साफ करने की नौकरी करते हैं। Number two, changing light bulb. मैं यहाँ पर घर के बल्ब को चेंज करने की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ बात हो रही है दुनिया के सबसे ऊंचे बल्ब को चेंज करने की। हर छः महीने बाद इस पंद्रह सौ फीट ऊंचे टावर पर लगे हुए बल्ब को चेंज किया जाता है। ये टावर साउथ डकोटा यू एस में है। ये नौकरी बेहद ही खौफनाक है। आपको सबसे पहले तो काफ़ी देर तक इस टावर पर चढ़ते रहना होगा और नीचे देखने की गलती भी मत करना। इतनी ऊंचाई पर जाकर बल्ब को चेंज करना सच में काफ़ी डरावना पल होता है। यही वजह है ये एक खतरनाक नौकरी है। इस बल्ब को एक बार चेंज करने पर ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स यानी कि फोर्टीन लाख रुपए दिए जाते हैं, लेकिन ये करना सभी के बस की नहीं है। Number three, crocodile feeding. इस नौकरी को जानलेवा बोलना गलत नहीं होगा। ये एक ऐसी नौकरी होती है जिसमें आपको मगरमच्छ को खाना खिलाना होता है, यानी कि आपको दुनिया के एक सबसे जानलेवा जानवर का पेट भरना होता है। मगरमच्छ के बारे में तो आप सभी को तो पता ही होगा, जब इन्हें भूख लगती है तो इनके सामने कुछ भी आ जाए ये सिर्फ उसे खाने की सोचते हैं। अगर मगरमच्छ की चपेट में कोई आ गया तो बचना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि इनके जबड़े काफ़ी ज़्यादा ताकतवर होते हैं। इस नौकरी में हर वक्त मौत का डर बना रहता है। इस नौकरी में आपको सही दूरी पर खड़े होकर इन्हें खाना डालना होता है, क्योंकि अगर आप गलती से भी इनके पास चले गए तो आप भी मगरमच्छ का खाना बन जाओगे। Number four, land mines remover. इस नौकरी को सबसे खतरनाक बोलना गलत नहीं होगा। लैंड माइंस जो कि ज़मीन में दबे होते हैं, इसे ढूंढना और निकालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। अगर गलती से भी लैंड माइन के ऊपर पैर पड़ गया तो बचना असंभव होता है।
एक लैंडमाइन का विस्फोट काफ़ी ज़्यादा भयानक होता है। लैंडमाइन के फटने से काफ़ी लोगों की जान चली जाती है, पर शुक्रिया कीजिए लैंडमाइन रिमूवर्स का, जो कि अपनी जान की बाजी लगाकर लैंडमाइंस को ज़मीन से ढूंढकर निकालते हैं, जिसकी वजह से अनगिनत लोगों की जान बच जाती है। सलाम है इन सभी लैंडमाइन रिमूवर्स को जो कि अपनी जान की परवाह किए बिना इस नौकरी को करते हैं और लोगों की जान बचाते हैं। Number five, electrical power line repairer. हम जिस बिजली की मदद से टीवी, फ्रिज और भी काफ़ी सारी चीज़ें चलाते हैं, क्या आपने कभी सोचा है इलेक्ट्रिकल रिपेयरर की नौकरी कितनी ज़्यादा खतरनाक होती है? बिजली विभाग के काम करने वाले कर्मचारी सीढ़ियों की मदद से ऊंची ऊंची जगह पर जाकर बिजली को सही करते हैं। जब घर पर हमें एक छोटा मोटा करंट लग जाता है तो जान निकल जाती है, पर इनकी सोचो, बिजली सही करते वक्त एक छोटी सी गलती इन पर काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ सकती है। अगर इन्हें गलती से भी करंट लग गया तो बचना मुश्किल ही होता है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हाई वोल्टेज करंट होता है जहाँ पर ये सभी काम करते हैं। इन कर्मचारियों के लिए एक लाइक तो बनता ही है, जिनकी वजह से हम घर पर बैठकर बिजली को इस्तेमाल कर पा रहे हैं। Number six, lion tamers. क्या होता अगर मैं आपको एक शेर को ट्रेनिंग देने के लिए बोलूं, आप सभी डर जाएंगे। लायन टेमर्स भी एक ऐसी ही नौकरी है जिसमें शेर को ट्रेनिंग दी जाती है। आप अंदाज़ा लगा ही सकते हो आखिर ये कितना ज़्यादा खतरनाक काम होता है, क्योंकि ये शेर है, कोई बिल्ली या फिर कुत्ता नहीं है। शेर को अगर कभी गुस्सा आ गया तो शेर भी किसी को छोड़ते नहीं है। जो भी शेर को ट्रेन करते हैं वो कोई आम इंसान नहीं होते हैं। इस नौकरी में भी हमेशा जान का डर बना रहता है। अगर इस नौकरी को करना चाहते हैं तो फिर आपको पहले सालों भर ट्रेनिंग करनी पड़ेगी, फिर जो है आप शेर को ट्रेनिंग दे पाओगे। Number seven, mountain truck drivers. तो यह है एक और जोखिम भरी नौकरी जहां पर कोई भी गलती की गुंजाइश नहीं है। ट्रक ड्राइविंग, वो भी माउंटेन्स पर, यह काफ़ी ज़्यादा खौफनाक नौकरी होती है। इस नौकरी में लोग बड़े बड़े लोडेड ट्रक्स को पहाड़ के रास्ते से इधर से उधर लेकर जाते हैं और साइड में होती है गहरी खाई, जहां पर गिरने के बाद कोई भी बच नहीं पाता है। बर्फीले मौसम में तो ट्रक चलाना और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। बर्फीले रास्तों पर ट्रक को संभालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है और तो और बर्फ़ की वजह से ट्रक काफ़ी ज़्यादा फिसलने भी लगता है। इसीलिए ट्रक को चलाना और कंट्रोल कर पाना बर्फीले रास्तों पर काफ़ी ज़्यादा कठिन काम बन जाता है, जिसकी वजह से ट्रक चलाना बहुत ही कठिन होता है और हर साल न जाने कितने सारे ट्रक हादसे होते रहते हैं। Number eight, fire fighters. इस नौकरी के बारे में कौन भूल सकता है? ये नौकरी अगर नहीं होती तो न जाने कितना नुकसान और कितने सारे लोग मारे जाते। फायर फाइटर नौकरी शुरू ही तब होती है जब कहीं आग लग जाती है। फायर फाइटर्स बिना अपनी जान की परवाह करे तुरंत आग बुझाने के लिए जल्दी से हाजिर हो जाते हैं और फटाफट आग बुझाने में जुट जाते हैं। और तो और ये फायर फाइटर आग में फंसे हुए लोगों की भी जान बचाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। फायर फाइटर को जितनी भी इज्जत और शुक्रिया किया जाए वो सभी तो कम होगा। इन्हें कितने लोगों की दुआएं मिलती हैं वो आप सोच ही सकते होंगे।
अगर फायर फाइटर को ज़िंदगी का असली हीरो बोला जाए तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि असली हीरो वही होता है जो दूसरों की जान बचाता है। Number nine, cleaning windows. हम सभी लोग ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स को देखकर उसकी खूबसूरती देखते ही रह जाते हैं, पर आपने कभी ये सोचा है कि इन ऊंची ऊंची बिल्डिंग की विंडोज़ को साफ कैसे किया जाता है? ये नौकरी बेहद ही खतरनाक होती है। विंडोज़ को साफ करने के लिए ये लोग एक रस्सी की मदद से ऊंची ऊंची इमारतों पर लटक कर विंडोज़ को साफ करते हैं। आप इस वीडियो क्लिप में ही देख सकते हैं आखिर कैसे ये लोग पैसे कमाने के लिए इस नौकरी को करते हैं। अगर आपको ऊंचाई से डर लगता है तो इस नौकरी के लिए आप हाँ मत बोलना। Number ten, military. अगर इस वीडियो में इस नौकरी को ना रखा जाए तो वो बिल्कुल ही गलत होगा। इस नौकरी के बारे में आज पूरी दुनिया जानती है। ये एक ऐसी नौकरी है जिसमें ये सबसे पहले अपने देश के बारे में सोचते हैं और अपनी जान देने से कभी नहीं डरते हैं। इस नौकरी में कुछ पता नहीं होता है कब क्या हो जाए, यहाँ तक कि इन सभी को इसका भी अंदाज़ा नहीं होता है कब अचानक से हमला हो जाए। फिर भी ये जवान हमारी रक्षा करते हैं, जिसकी वजह से हम सभी चैन की नींद सोते हैं। अपने जवानों के लिए एक लाइक तो बनता है, प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना। So thank you guys for watching this video. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर कीजिए और इन्फो अनलॉक्ड को सब्सक्राइब कर दीजिए।